चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन के अंदर जो आपको फॉर्मेट गिवन है कि आपने पहले x के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करना है और फिर y के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करना है। तो देखें, अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि इंटीग्रेशन ऑफ e की power x square d x, ये मुझे करके दिखाओ, तो ये इंटीग्रेट नहीं हो सकता। e की पावर एक्स स्क्वायर को आप इंटीग्रेट नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्यों नहीं कर सकते कि e की पावर x इसका कोई भी एंटी डेरिवेटिव नहीं है, ठीक है ना। देखो आप अगर x को इंटीग्रेट करते हो तो इसका मतलब है इसका एंटी डेरिवेटिव क्या है, एक्स स्क्वायर बाई टू, और यहाँ पे आप आर्बिट्रेरी कांस्टेंट सी लगा देते हो, तो x का, x का जो सा एंटी डेरिवेटिव है वो क्या है, एक्स स्क्वायर बाई टू है। लेकिन यहाँ पे एक्स स्क्वायर, ई की पावर एक्स स्क्वायर का कोई भी एंटी डेरिवेटिव नहीं है, मतलब कि कोई भी ऐसा फंक्शन नहीं पड़ा हुआ जिसका डेरिवेटिव करने से ये वाला फंक्शन आए। देखो इसका अगर मैं डेरिवेटिव लूंगा ना तो इसका अगर मैं डेरिवेटिव लूंगा ना तो x आएगा, इसलिए इसको कहते हैं कि ये क्या है, एंटी डेरिवेटिव है। तो e की पावर एक्स स्क्वायर का एंटी डेरिवेटिव नहीं है, इससे क्या मुराद है कि कोई भी ऐसा फंक्शन यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करता जिसका डेरिवेटिव लेने से e की पावर एक्स स्क्वायर आए। तो आप इसको फिर integrate with respect to x नहीं कर सकते। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे करना पड़ेगा ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन को चेंज करना पड़ेगा। मैं x के रिस्पेक्ट में जो गिवन ऑर्डर है इसमें इंटीग्रेट नहीं कर सकता, तो मुझे पहले y के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करना पड़ेगा। तो देखो मुझे ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन को क्या करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा। उसके लिए मुझे एक रीजन बनाना पड़ेगा। तो रीजन देखें, तो रीजन के ये बाउंड्स हैं। तो अगर मैं इसे एसोसिएट इक्वेशन बनाता हूं तो y by two equals to x आएगा और x इक्वल्स टू टू आएगा, और यहाँ से y इक्वल्स टू जीरो आएगा और y इक्वल्स टू फोर आएगा। अगर इसको मैं सिंप्लीफाई करूँ तो y equals to two x आएगा, ठीक है। तो इसका अगर मैं रीजन बनाता हूँ तो देखो फर्ज करो ये सारा x एक्सिस है और ये सारा y एक्सिस है, तो y equals to y equals to two x, ये एक ऐसी लाइन है, ये एक ऐसी लाइन है जो ओरिजिन से पास कर रही है विद पॉजिटिव स्लोप। इसकी स्लोप कितनी है, पॉजिटिव है। एक बात याद रख लो यार, अगर आपको कोई लाइन की इक्वेशन फॉर एग्जांपल मैंने लिखा है x plus y equals to eight, तो आप इसको इस फॉर्मेट में लिखोगे y equals to minus x plus eight, ठीक है, y equals to m x plus c वाली फॉर्मेट में। यहाँ पे m जो सा ये माइनस वन है और c जो सा वो क्या है, एट है। c यहाँ पे कहलाता है y इंटरसेप्ट, ये क्या है, y इंटरसेप्ट। और माइनस वन, माइनस वन मुझे नहीं पता माइनस वन क्या है, मुझे माइनस वन से लेना देना नहीं है, मुझे सिर्फ ये पता करना है कि ये पॉजिटिव है कि नेगेटिव है। अगर किसी लाइन की स्लोप पॉजिटिव है, ये याद कर लो, ये याद कर लो, अगर कोई लाइन है उसकी स्लोप पॉजिटिव है तो वो इस तरह की होगी, वो कोई इस तरह की लाइन होगी, मतलब कि उसकी जो, उसका जो एक्स एक्सिस का एंगल होगा ना वो 90 से कम होगा। और अगर कोई लाइन है जिसकी स्लोप नेगेटिव है तो वो कोई लाइन इस तरह की होगी, ऐसी लाइन जो एक्स एक्सिस के साथ 90 डिग्री से ज़्यादा एंगल बनाएगा, ठीक है, 90 से थोड़ा टिल्ट होगा।
और ये 90 से थोड़ा कम होगा, ये 90 से थोड़ा ज़्यादा होगा। तो यहाँ पर आपको, यहाँ पर आपको जो स्लोप नज़र आ रही है, यहाँ पे m क्या है हमारे पास 2 है और c क्या है हमारे पास 0, ठीक है, यहाँ पे 0 लिख सकता हूँ। तो इसका इंटरसेप्ट क्या है, y इंटरसेप्ट 0 है और स्लोप कितनी है, पॉजिटिव है। 2 क्या है, टू, टू है, उससे लेना देना नहीं है, पॉजिटिव है इससे लेना देना। अगर पॉजिटिव है और ओरिजिन से पास कर लिया तो मतलब कि वो कोई इस तरह की लाइन है, ठीक है, ये y equals to two x वाली लाइन है। मुझे, मुझे एग्जैक्ट लाइन बनाने की ज़रूरत नहीं है, मुझे सिर्फ गेस करना है रीजन कौन सा है। और फिर क्या है, x equal to two, x equal to two से मुराद है फॉर एग्जांपल ये है x equals to 2 और ये एक लाइन बनेगी फिर x equal to 2 वाली ये लाइन है। अब देखो इसके क्या बाउंड्स हैं, y equal to 0, y equal to 0 से मुराद है x axis, ये क्या है हमारे पास y equal to 0 से क्या मुराद है x axis, मतलब कि ये हमारे पास लोअर, ये हमारे पास क्या है बाउंड है। और y equal to four, y equal to four से क्या मुराद है, देखो ये वाली लाइन x इक्वल टू 2 वाली लाइन और y इक्वल टू टू एक्स वाली, ये जिस पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही है ना वो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मैं फॉर एग्जांपल निकालना चाहता हूँ। तो x इक्वल टू 2 को जब मैं यहाँ पे पुट करूंगा तो y का आंसर क्या निकलेगा, 2 इंटू टू, तो मतलब कि ये निकला 4। तो ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन हमारे पास क्या निकला, टू कॉमा फोर, मतलब कि इसका y कोऑर्डिनेट क्या है 4। तो हमारे पास जो सा ये पॉइंट है ये y इक्वल टू फोर वाला है, तो ये वाली जो सी लाइन है, ये वाली जो सी हमारे पास लाइन है ना y इक्वल्स टू फोर वाली, ये हमारे पास रीजन ऑफ इंटीग्रेशन है। अब रीजन कौन सा है, ये वाला कि ये वाला रीजन है, वो कैसे पता चलेगा कि y क्या ग्रेटर देन इक्वल टू 0 है, मतलब कि इसकी, इसकी शेड क्या करनी है आपने ऊपर की तरफ करनी है, और y less than equal to 4 है, मतलब कि इसकी, इसकी शेड आपने नीचे की तरफ करनी है। अभी भी इसकी शेड आपने ऊपर की तरफ करनी है और इसकी शेड आपने नीचे की तरफ करनी है। अब पता क्या चाह रहा है कि ये वाला रीजन बनेगा कि ये वाला रीजन बनेगा, वो कैसे पता चलेगा? आप दूसरे बाउंड्स को देखो, दूसरे बाउंड्स क्या है कि, कि y by two is less than equals to x, मतलब कि y less than equals to two x है, मतलब कि ये जो सी लाइन है y equal to two x वाली, ये वाली लाइन है, ये y इससे क्या है छोटा है, मतलब कि इससे नीचे की तरफ शेड करनी है। और दूसरा आप देखो x less than equals to x less than, less than equals to 2, मतलब कि 2 से 0 की तरफ आपने शेड करनी है ना, यहाँ पे 2 से बड़ी की तरफ शेड होगी, 0 से 2 से कम वाली शेड यहाँ पे होगी। तो आपका जो रीजन ऑफ इंटीग्रेशन हुआ वो कौन सा हुआ, ये वाला। इस रीजन के अंदर आपने क्या करनी है, इंटीग्रेशन करनी है। तो ये आपका रीजन आ गया। अब, अब ये सारा क्राइटेरिया बनाना, ये सारा क्राइटेरिया बनाना, इसका मकसद क्या था कि मैं इस ऑर्डर को चेंज कर सकूं। देखो ऑर्डर हमारे पास क्या था, 0 से 4 इंटीग्रल y बाई टू से 2 ई की power x square d x d y. लो जी, मैं चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे डी वाई आ जाए और यहाँ पे डी एक्स आ जाए। अगर मैं y के रिस्पेक्ट में पहले इंटीग्रेट करना चाहता हूँ तो यहाँ पे y की लिमिट्स आएंगी, variable limits in terms of x आएंगी, ठीक है। तो वही वाली बात है, पिछले लेक्चर के अंदर मैंने आपको बताया कि अगर dy में पहले आपने इंटीग्रेट करना है तो आपने एक एरो ड्रॉ करना है। क्या ड्रॉ करना है? एरो ड्रॉ करना है in the increasing direction of y parallel to y। Y के इंक्रीजिंग डायरेक्शन में आपने एक एरो ड्रॉ करना है जो y axis के पैरेलल होगा और उस रीजन के अंदर से पास करेगा। लो जी, मैं ये वाला एरो है, ये y axis के पैरेलल है, इस रीजन से पास कर रहा है और y की इंक्रीजिंग डायरेक्शन में है। अब देखो इस रीजन के अंदर ये एरो इस पॉइंट से एंटर कर रहा है और इस पॉइंट से लीव कर रहा है। ये पॉइंट किस कर्व के ऊपर पड़ा है? एक्स एक्सिस पे ये वाला पॉइंट है। एक्स एक्सिस की जो सी इक्वेशन है वो क्या होती है? y equals to zero. तो मतलब कि इसका, इसका लोअर लिमिट क्या आई? y equal to zero. अब इस पॉइंट, किस पॉइंट से ये लीव कर रहा है? इस पॉइंट से लीव कर रहा है और ये पॉइंट किस पे पड़ा हुआ है? y equal to two x पे, तो y equals to two x. अब what is the limit of x? अब देखो ये पूरा रीजन या ये बाउंड है हमारे पास जीरो जीरो से जीरो जीरो से कहाँ तक है, जीरो जीरो से कहाँ तक है, आप इसको कह सकते हो टू कॉमा जीरो। तो हमारे पास क्या रीजन, रीजन ऑफ इंटीग्रेशन में x की लिमिट्स क्या आएंगी? x equal to zero to x equal to two, तो ये जीरो से टू तक। अब देखो आपको ये सिमिलरिटी नज़र नहीं आ रही, लेकिन फिर भी जो इसका आंसर आना चाहिए था अब वो वही वाला आंसर ये वाला इंटीग्रल सॉल्व करने के बाद आएगा। अब देखो जरा, ये आएगा जीरो से टू। अब देखो e की पावर एक्स स्क्वायर तो बेचारा अब कांस्टेंट ट्रीट होगा ना y के रिस्पेक्ट में, तो y का y तो dy के रिस्पेक्ट में जो डेरिव, तो dy के रिस्पेक्ट में जो सी इंटीग्रेशन आएगी वो y आएगी और जीरो से टू एक्स तक आएगी, और यहाँ पे क्या पड़ा हुआ है? dx पड़ा है। तो upper limit minus lower limit, तो जीरो से टू यहाँ पे आएगा e की power x square into two x minus zero into d x. लो जी, ये टू को तो बेचारे को चलो अंदर ही रहने दो, इंटीग्रेशन फ्रॉम जीरो से टू और e की पावर एक्स स्क्वायर और यहाँ पे क्या पड़ा हुआ है? dx। अब इसको आप इंटीग्रेट कर सकते हो, ठीक है। अभी ये वाला फंक्शन इंटीग्रेटेबल नहीं था, अब ये वाला फंक्शन इंटीग्रेटेबल है। क्यों? क्योंकि इस चीज़ का, इसकी जो सी ये पावर है e की, उसका सामने डेरिवेटिव पड़ा है। तो अगर e की पावर में कुछ वेरिएबल है, e की पावर में कुछ फंक्शन है और फंक्शन का सामने डेरिवेटिव पड़ा हुआ है, तो e की पावर एक्स स्क्वायर ही आ जाएगा। और लिमिट्स ऑफ इंटीग्रेशन क्या है? जीरो से टू तक। तो ज़रा upper limit minus lower limit करो तो e की पावर टू का स्क्वायर माइनस ई की पावर जीरो का स्क्वायर। तो क्या आंसर आया हमारे पास? क्या आंसर आया हमारे पास? आंसर आया e की पावर फोर माइनस वन। तो ये आपका क्या है आंसर है। तो देखें जब तक आपको, जब तक आपको रीजन ऑफ इंटीग्रेशन का पता नहीं चलेगा तब तक आप इस इंटीग्रल्स का ऑर्डर चेंज नहीं कर सकते, मतलब कि ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन को चेंज नहीं कर सकते, दो इंटीग्रल्स को स्विच नहीं कर सकते। तो, तो रीजन बनाना मैं आपको सिखाता जा रहा हूँ, आप कुछ और क्वेश्चन करते हैं जिसमें आपको और अच्छी तरह से समझ आएगी। इस क्वेश्चन के अंदर जो ऑर्डर आपको गिवन है कि पहले x के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करो, तो दोबारा से वही बात मैं रिपीट करता हूँ कि integral cos x square d x, इसको आप इंटीग्रेट नहीं कर सकते, करके देख लो, आप इसको इंटीग्रेट नहीं कर सकते। अगर आप इसको इंटीग्रेट नहीं कर सकते तो आप लिख सकते हो कि ये जो सा cos x square है हैज नो एंटी डेरिवेटिव, अगर इसका कोई भी एंटी डेरिवेटिव नहीं है, आप इसको पहले लिखो अगर cos x square का एंटी डेरिवेटिव नहीं है, x के रिस्पेक्ट में इसका एंटी डेरिवेटिव नहीं है, तो मुझे पहले y के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करना पड़ेगा। अगर y के रिस्पेक्ट में पहले इंटीग्रेट करना पड़ेगा तो मुझे अपनी लिमिट्स को चेंज करना पड़ेगा। लिमिट्स को चेंज करने से मुराद है आपको पहले रीजन ऑफ इंटीग्रेशन का पता होना चाहिए। तो रीजन जो सा बाउंडेड है, यहाँ से आप इसकी एसोसिएट इक्वेशन बनाओ तो यहाँ से आएगा y square equals to x और y और x इक्वल्स टू फोर, और यहाँ से आएगा y इक्वल टू जीरो और y इक्वल्स टू टू, ये आपके पास आएंगे। अब जरा इस रीजन को जरा ड्रॉ कर लेते हैं। ये रीजन हमारे पास क्या आएगा, देखो y square equal to x, ये this is the equation of parabola, आप इसको याद कर लो। मतलब कि अगर इस तरह का लिखा है y equals to a x square plus b x plus c type का, अगर ये वाला फंक्शन आपको कहीं पे भी नजर आएगा, this is the equation of parabola, this is the equation of parabola. तो ये इक्वेशन ऑफ पैराबोला है, ठीक है। मतलब कि यहाँ पे आपको y की पावर वन नजर आ रही है और x की पावर टू नजर आ रही है, तो आपके पास एक फैक्टर जो आपके पास जो एक वेरिएबल है वो लीनियर होना चाहिए और दूसरा वेरिएबल क्वाड्रेटिक होना चाहिए। तो यहाँ पे ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है कि यहाँ पे y की पावर टू है और x की पावर वन है, तो this is the equation of parabola. और पैराबोला आपने ड्रॉ किस तरह से करना, आपने फेस उस तरफ इसका खोलना है जहां पे लीनियर फंक्शन आपको पड़ा है। तो लीनियर फंक्शन कौन सा, x, तो x की तरफ इसका मुंह खोलना है आपने। तो ये, ये आपका ना पैराबोला, ये पैराबोला क्या है हमारे पास, y square equals to x और y और x equals to four. x equal to four से मुराद है मैं कोई भी यहाँ पे x equal to four, ये है हमारे पास फोर, फोर कॉमा जीरो मैं पॉइंट ले लेता हूँ, और ये वाली लाइन है फॉर एग्जांपल, ये वाली लाइन है हमारे पास x equals to x equal to four. अब देखो y equal to zero, एक ये भी हमारे पास बाउंड है y equal to zero, y equal to zero से मुराद है x axis, ये हमारे पास क्या है y equal to zero और y equal to two, y equal to two से क्या मुराद है, देखो y equal to to से क्या मुराद है, अगर मैं इन दो कर्व्स की, अगर इन दो कर्व्स के पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन में फाइंड करना चाहता हूं तो देखो अगर इन, तो इन दोनों को मुझे साइमल्टेनियसली सॉल्व करना पड़ेगा। तो x की वैल्यू को यहाँ पर जरा पुट करो तो y स्क्वायर इक्वल्स टू आएगा फोर, तो y का आंसर क्या आएगा प्लस और माइनस टू। तो यहाँ से एक आया प्लस टू और एक आया, एक आया माइनस टू। तो प्लस टू कहाँ पे होगा, देखो ये वाला, ये वाला पॉइंट हमारे पास होगा प्लस टू का, ये वाला पॉइंट हमारे पास आएगा y का प्लस टू के साथ, तो लेकिन वो किस पे है, फोर पे है, तो फोर, फोर कॉमा टू और एक माइनस टू भी है उस, वो ये हमारे पास कौन सा आएगा फोर कॉमा माइनस टू। तो अगर मैं <clears throat> अगर मैं रीजन पूछता हूँ, <clears throat> अगर मैं आपसे रीजन पूछता हूँ तो रीजन क्या बनेगा, देखो यहाँ पे क्या है y square less than equals to x है, मतलब कि जो पैराबोला है वो x की तरफ अगर आपने खोला हुआ है तो x से क्या होगा, नीचे की तरफ होगा, ठीक है। मतलब कि ये पैराबोला और इसकी आपने क्या करनी है, शेड नीचे की तरफ करनी है। लो जी इतना पता चल गया ये शेड क्या होगी, नीचे की तरफ। अब और x क्या है, और x क्या है लेस देन इक्वल्स टू 4, मतलब कि आपने लेस देन इक्वल टू 4 से मुराद है एक ऐसा रीजन जो x इक्वल टू 4 से स्टार्ट हो रहा है और ओरिजिन की तरफ शेड करनी है, मतलब ठीक है ना, ओरिजिन की तरफ शेड करनी है, वो तमाम रीजन जो x से क्या है 4 से क्या है छोटा है। अब इस पे बात करते हैं y, y greater than equals to 0, y greater than equals to 0 से मुराद है x axis पे अबव, अबव द एक्सिस आपने क्या करनी है, शेड करनी है। और y less than equal to 2, और y less than equals to 2, y less than equal to 2 से मुराद है, देखो ये, ये, ये वाला, ये वाला पॉइंट था ना हमारे पास y इक्वल्स टू 2 वाला, तो ये वाली जो सी लाइन है हमारे पास, ये वाली जो लाइन है ना, ये है हमारे पास y, y equals to 2 वाली। तो y equal, y less than equal to 2 से मुराद है आपने क्या करनी है, नीचे की तरफ शेड करनी है। तो आपका रीजन ऑफ इंटीग्रेशन फिर क्या बनेगा, ये वाला, ये रीजन ऑफ इंटीग्रेशन है। अब जो गिवन क्वेश्चन है हमारे पास वो है इंटेग्रल फ्रॉम 0 से 2 इंटेग्रल वाई स्क्वायर से 4 y cos x square d x d y. मैं इसको कन्वर्ट कर रहा हूँ, ये integral y cos x square वैसे ही है और यहाँ पे डी वाई डी एक्स कर रहा हूँ, ठीक है। मैंने इसको क्या किया है, रिवर्स किया। अगर मैंने इसको रिवर्स किया तो यहाँ पे y की लिमिट्स आनी है इन टर्म्स ऑफ x, ठीक है ना। यहाँ पे अगर y के रिस्पेक्ट में करना हो तो y की लिमिट्स आएंगी इन टर्म्स ऑफ x। अब देखो अगर y की, अगर y के रिस्पेक्ट में मैंने पहले करना है तो मुझे एक एरो ऐसा ड्रॉ करना पड़ेगा जो रीजन में से पास करे और इंक्रीजिंग डायरेक्शन ऑफ y हो, पैरेलल टू y एक्सिस हो। तो ये सारा y एक्सिस है, तो मैंने एक एरो ड्रॉ किया, मैंने एक एरो ड्रॉ किया। तो किस पॉइंट से ये एंटर कर रहा है इस रीजन में, इस पॉइंट से एंटर कर रहा है और इस पॉइंट से क्या कर रहा है, लीव कर रहा है। तो फिर लिमिट्स क्या बनेगी, देखो ये, ये जो कर्व है ये y इक्वल टू 0 वाली है, तो यहाँ पे क्या आएगा y इक्वल टू 0। अब लीव किस पॉइंट से कर रहा है, इस पॉइंट से, तो मुझे ये इसको लिखना पड़ेगा y equals to under root x, ठीक है। अच्छा एक और भी आएगा माइनस अंडर रूट एक्स, तो माइनस अंडर रूट एक्स वाली ये वाली ब्रांच है, इस पैराबोला की दो ब्रांचेस है, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है। ये वाली सारी जो सी ब्रांच है ये y equals to minus under root x है और ये पॉजिटिव जो सी है ये y equal to under root x वाली है। तो ये हमारे पास है, तो y equals to under root x। तो व्हाट इज दी, तो, तो लिमिट्स ऑफ x क्या होंगी, देखो ये रीजन कहाँ पे बाउंड है, ये 0 0 से लेके ये x है और ये हमारे पास क्या है 4 है, तो 0 से लेके 4 तक हमारा क्या है x का बाउंड है, तो 0 से लेके 4 तक। लो जी अब आप देखें ये सारे का सारा इंटीग्रल किसके अंदर कन्वर्ट हो गया, इसके अंदर। इसको इंटीग्रेट करना मुश्किल था, नामुमकिन था, जबकि इसको सॉल्व करना आसान है। क्यों आसान है, क्योंकि आप y को इंटीग्रेट कर सकते हो। लो जी ये आया 0 से 4 और y के रिस्पेक्ट में इसको इंटीग्रेट किया तो cos x स्क्वायर तो बेचारा कांस्टेंट है, तो यहाँ पे, यहाँ पे क्या आएगा y स्क्वायर बाय 2 और लिमिट्स ऑफ इंटीग्रेशन क्या है 0 से अंडर रूट एक्स और यहाँ पे क्या आया डी एक्स। तो इंटीग्रल 1 बाई टू तो बाहर आ गया 0 से 4 और यहाँ पे आ गया हमारे पास कॉस एक्स स्क्वायर और अपर लिमिट पुट की, अपर लिमिट पुट करेंगे तो हमारे पास आएगा x और यहाँ पे डी एक्स, अंडर रूट से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा ना, तो x आएगा। अब देखो x, अब एक्स स्क्वायर, अब देखो इसको इंटीग्रेट करना है विद रिस्पेक्ट टू x करना है, तो cos x square को आप इंटीग्रेट फिर नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ पे क्या पड़ा हुआ है, x पड़ा हुआ है। अगर यहाँ पे टू आ जाता है, अगर यहाँ पे टू आ जाता है तो तब आप इसको इंटीग्रेट कर सकते हो। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू टू ज़ार नीचे आ जाएगा फोर, तो वन बाई फोर कॉस की इंटीग्रेशन, कॉस एक्स स्क्वायर की इंटीग्रेशन क्या आएगी, साइन, साइन एक्स स्क्वायर, और लिमिट्स ऑफ इंटीग्रेशन क्या आएगी, जीरो से फोर। तो वन बाई फोर यहाँ पे पुट करोगे तो साइन अपर लिमिट हमारे पास क्या आएगी, अपर लिमिट फोर है तो sixteen minus lower limit put करोगे तो साइन क्या हो जाएगा, जीरो। तो आंसर क्या है हमारे पास, वन बाई फोर साइन सिक्सटीन। तो ये हमारा क्या है आंसर। तो इस तरह से हम लोग अपनी ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन को करते हैं, चेंज करते हैं। जहाँ पे, जहाँ पे आपको ऐसे इंटीग्रांड्स नजर आते हैं जिसको इंटीग्रेट ही नहीं कर सकते, तो फिर आपको अपने ऑर्डर को चेंज करना पड़ता है। तो इस तरह से हमारा पूरा का पूरा प्रोसीजर है। अच्छा, रट्टा नहीं मारना, अब बगैर रीजन बनाई आपको पता चल जाए कि मैंने इंटीग्रेट जीरो से अंडर रूट एक्स करना है, आपको पता चल सकता है। आप बड़े, अगर आप बड़े होशियार हो तो आपको पता भी लग सकता है, लेकिन ज़्यादा होशियारी नहीं दिखानी, रीजन बनाना है। जो पूरा मकसद है मैथ पढ़ने का, जो मकसद है मैथ पढ़ने का वो ये है कि आपको बेसिक थ्योरी का पता होना चाहिए कि किस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखो ये वाला क्वेश्चन देखो, कहता है आपने ये भी फाइंड करना है और ये भी फाइंड करना है, और ये जो डी नज़र आ रहा है ये एक रीजन है, ठीक है। तो रीजन क्या है हमारे पास, बाउंडेड बाय वाई एक्सिस, मतलब कि वाई एक्सिस से मुराद है एक्स इक्वल टू जीरो वाली line, y axis the line x equal to two and the curve y equals to e की पावर एक्स। अब जरा रीजन ड्रॉ करते हैं, रीजन ड्रॉ करते हैं तो ये सारा एक्स एक्सिस है, ये सारा वाई एक्सिस है। तो सबसे पहले उसने क्या कहा है, region is bounded by y axis, Y axis से मुराद है ये वाली, ये वाई एक्सिस, इससे जो बाउंड है, and the line x equals to two, x equal to two for example वो, वो यहाँ पे है एक्स इक्वल टू टू, ये हमारे पास ये है। तो ये वाली लाइन मैं लिख, अ, बना लेता हूँ, तो ये हमारे पास लाइन है कौन सी, एक्स इक्वल्स टू टू वाली, और and the curve y equal to e की पावर एक्स। अब ई की पावर एक्स ये इस तरह की कर्व है, ठीक है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, इसको याद कर लो, y इक्वल टू ई की पावर एक्स एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, ग्रोथ फंक्शन है, इसकी कर्व आप याद कर लो। अब देखो रीजन कौन सा बना, देखो एक्स एक्सिस ये वाली कर्व और इससे ये क्या है, बाउंड है। तो ये वाला पॉइंट क्या निकलेगा, देखो ये वाला पॉइंट कौन सा निकलेगा, ये पॉइंट है where x is where x equal to zero, where x equal to zero. अगर एक्स को मैं यहाँ पे जीरो पुट करता हूँ तो यहाँ पे जीरो पुट करूंगा तो वाई, अगर मैं यहाँ पे जीरो पुट करूंगा तो वाई इक्वल्स टू क्या आएगा, वन। तो ये वाला पॉइंट है। तो रीजन हमारे पास पता है कौन सा बनेगा, ये वाला, ये वाली एक लाइन आपने ड्रॉ करनी है जो इंटरसेक्शन से बनी है। ये हमारे पास कौन सी लाइन है, एक्स इक्वल टू जीरो वाली लाइन, और सॉरी कौन सी लाइन है, वाई इक्वल्स टू वन वाली लाइन है, ठीक है। तो ये वाला रीजन है, ये वाला रीजन है आपके पास जिसमें आपने क्या करनी है, इंटीग्रेशन करनी है। <clears throat> लो जी, सबसे पहले मैं पकड़ता हूँ इंटीग्रेशन ऑफ डी D Y D x. लो जी, मुझे इसके क्या चाहिए, लिमिट्स, लिमिट्स ऑफ इंटीग्रेशन चाहिए। अगर मैं y के रिस्पेक्ट में कर रहा हूँ तो मुझे एक ऐसा, ऐसा एरो ड्रा करना पड़ेगा जो y axis के पैरेलल होगा, उस रीजन से पास करेगा और इंक्रीजिंग डायरेक्शन ऑफ y होगा। तो ये वाला एरो है, फर्ज करो ये वाला वो एरो है। तो इस किस पॉइंट पर, किस पॉइंट पर ये एंटर कर रहा है इस रीजन के अंदर, y इक्वल टू वन, तो यहाँ पे क्या आएगा y इक्वल टू वन। और किस पॉइंट पर लीव कर रहा है y इक्वल टू ई की पावर x पे, तो यहाँ पे क्या आएगा e की power x। Bounds of x की अगर मैं बात करूं तो ये रीजन कहाँ पे बाउंड है, देखो रीजन कहाँ पे बाउंड है, ये x की वैल्यू है x इक्वल टू ज़ीरो और ये x की कौन सी वैल्यू है टू कॉमा वन। तो ये हमारे पास कौन सी लिमिट्स आई, ज़ीरो से लेके टू तक, ज़ीरो से लेके टू तक। तो इसको इंटीग्रेट करते हैं ज़ीरो से टू, तो यहाँ पे आएगा e की पावर x माइनस वन, ठीक है ना, y के रिस्पेक्ट में पहले इंटीग्रेट किया तो यहाँ पे x, तो यहाँ पे आएगा e की पावर x माइनस x और यहाँ पे ज़ीरो से टू, तो e की power two, upper limit put कर रहा हूँ minus two, minus lower limit put कर रहा हूँ तो e की पावर ज़ीरो माइनस ज़ीरो, तो e की power two minus two minus one, तो e की पावर टू माइनस थ्री, ये आपके पास क्या है आंसर है। लो जी, ये मैंने निकाल लिया पहले y के रिस्पेक्ट में फिर x के रिस्पेक्ट में। अब मैं निकालना चाह रहा हूँ integration of over the region D और डी एक्स डी वाई। देखो यहाँ पे क्या आएगा डी एक्स डी वाई, यहाँ पे अगर x के रिस्पेक्ट में कर रहा हूँ तो x की वेरिएबल लिमिट्स आएंगी। अब मुझे एक ऐसा एरो ड्रॉ करना है जो इस रीजन से पास कर रहा हो, x एक्सिस के पैरेलल हो और इंक्रीजिंग डायरेक्शन ऑफ x हो। तो फॉर एग्जांपल मैंने एरो इस तरह से ड्रॉ किया, ये एरो है, ये एरो किस पॉइंट पर इस रीजन में एंटर कर रहा है, वो y equal to x, y equal to e की पावर x है, y equal to e की पावर x है या x equal to natural log of y है, ठीक है। दोनों तरफ नेचुरल लॉग ले लोगे तो x equal to natural log of y। तो किस पॉइंट पर एंटर कर रहा है x equal to natural log of y पे, और कहाँ से लीव कर रहा है, एंटर कर रहा है x equal to natural log of y और कहाँ पे लीव कर रहा है x इक्वल टू टू पे, ठीक है ना। ये वाली लाइन है x इक्वल टू टू वाली जहां से ये लीव कर रहा है, तो x इक्वल टू टू। तो बाउंड्स ऑफ y, अब बाउंड्स ऑफ y की बात करते हैं। देखो ये वाला इंटरसेक्शन पॉइंट है, ये वाला इंटरसेक्शन पॉइंट है, मैं y के बाउंड्स की बात करने लगा हूँ। ये इंटरसेक्शन पॉइंट आप किस तरह से निकालोगे, इस टू को देखो ना, ये लाइन है ना y एक्स इक्वल। अच्छा अगर मैं आपसे पूछूं ये वाला पॉइंट क्या है, तो ये वाला पॉइंट, ये वाली लाइन है हमारे पास x इक्वल टू टू वाली, तो इसका x कोऑर्डिनेट टू आएगा और इस टू को आप इस कर्व में पुट करोगे, x की जगह पे टू पुट करोगे तो e की पावर क्या आएगा टू। तो ये वाला पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन हमारे पास क्या है टू कॉमा ई की पावर टू। तो लिमिट्स ऑफ y चाहिए ना, तो लिमिट्स ऑफ y कहाँ से कहाँ तक है, वन से लेके e की पावर टू तक, वन से लेके e की पावर टू तक। अब इसको इंटीग्रेट करो, देखो मैं जब इसको इंटीग्रेट करूंगा ना तो यही आंसर निकलेगा, मैं निकाल के दिखाता हूँ आपको। वन से e की पावर टू, यहाँ पे क्या आएगा two minus natural log of y और यहाँ पे क्या आया डी वाई। तो इसको भी इंटीग्रेट कर लेते हैं, upper limit minus lower limit किया तो यहाँ पे आएगा two y minus natural log of y का आपको फार्मूला याद होता है, y natural log of y minus <clears throat> minus y, और लिमिट्स ऑफ इंटीग्रेशन है वन से ई की पावर टू तक। तो यहाँ पे अगर आप पुट करो अपर लिमिट तो यहाँ पे आएगा टू ई की पावर टू माइनस ई की पावर टू और यहाँ पे नेचुरल लॉग ऑफ ई की पावर टू माइनस ई की पावर टू। ये मैंने सारा क्या पुट किया, upper limit minus lower limit put करोगे तो जहाँ जहाँ पे y है वहाँ पे वन, तो यहाँ पे आएगा two minus one multiply by natural log of one minus one. तो देखो इसको यहाँ पे सॉल्व कर रहा हूँ तो यहाँ पे टू ई की पावर टू माइनस ई की पावर टू, ठीक है ना। ये अब इस पावर को पीछे फेंकोगे ना, ये ई की पावर टू की पावर को पीछे फेंकोगे तो natural log of E one के इक्वल है, तो यहाँ पे क्या आएगा टू ई की पावर टू और minus minus plus plus E की पावर टू और माइनस माइनस हमारे पास क्या आएगा टू और नेचुरल लॉग ऑफ वन हमारे पास जीरो के इक्वल होता है और माइनस माइनस प्लस। अब देखो ये और ये कैंसिल हो गया तो ई की पावर टू माइनस थ्री, तो ये आपके पास क्या निकला आया, आंसर निकला आया ई की पावर टू माइनस थ्री। तो यहाँ पे भी ई की पावर टू माइनस थ्री निकला, यहाँ पे भी ई की पावर टू माइनस थ्री निकला। तो मैंने स्टार्टिंग में आपको कहा था रीजन, रीजन अगर सेम रहेगा तो आप पहले चाहे एक्स के रिस्पेक्ट में आंसर निकालो या वाई के रिस्पेक्ट में आंसर निकालो, सेम आंसर निकलेगा हर हाल में। तो इस तरह से आप क्वेश्चन को हल करते हो। तो यहाँ से आपके पास डबल इंटीग्रेशन की एक नई टाइप स्टार्ट हो रही है जिसमें आप लोग कौन से कोऑर्डिनेट इस्तेमाल कर रहे हो, पोलर कोऑर्डिनेट इस्तेमाल कर रहे हो। अभी, अभी फिलहाल के लिए मैं पोलर कोऑर्डिनेट को ज़्यादा बहस में नहीं ला रहा कि आप कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम से पोलर कोऑर्डिनेट में किस तरह से कन्वर्ट करते हो। अभी इस क्वेश्चन में तो वो यूज़ नहीं हो रहा, लेकिन अगले क्वेश्चन में थोड़ा सा आपको हिंट दूंगा। तो देखते हैं इस क्वेश्चन को किस तरह सॉल्व करना है। आ, बड़ा आसान है। देखो इसको इंटीग्रेट करते हैं जीरो से पाई बाय टू और पहले आर के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करूंगा तो कॉस तो एक्स वैसे ही रहेगा और आर क्यूब बाय थ्री आएगा और जीरो से टू यहाँ पे डी थीटा, और इसको वन बाय थ्री को बाहर ले आओ और आर क्यूब जीरो से पाई बाय टू यहाँ पे आएगा कॉस थीटा। आर क्यूब मतलब कि यहाँ पे टू पुट करोगे तो आपके पास एट आएगा, तो इस एट को भी आप क्या कर दो बाहर ले आओ और जीरो पुट करने से जीरो और यहाँ पे डी थीटा। तो कॉस की integration with respect to theta क्या आएगी, साइन थीटा, तो साइन थीटा फ्रॉम जीरो से पाई बाय टू। तो इसमें अपर लिमिट माइनस है लोअर लिमिट, तो यहाँ पे क्या आएगा sine pi by two minus sine zero. तो साइन पाई बाय टू किसके इक्वल है, वन के इक्वल है, तो आंसर क्या आ गया हमारे पास एट बाई थ्री, ये आंसर है। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन था ये पेन नहीं। अब देखो ये वाला क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
अब इसको किस तरह सॉल्व करना है, पहले आर के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट हो रहा है तो कर देते हैं। इसमें ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन को तो मैं चेंज नहीं करने लगा। ज़ीरो से टू पाई, तो कॉस स्क्वायर तो बेचारा कांस्टेंट है, तो यहाँ पे क्या आया R power four by four और लिमिट्स ऑफ इंटीग्रेशन फ्रॉम जीरो से वन माइनस कॉस थीटा और यहाँ पे क्या आया डी थीटा। अब मैं यहाँ पे ना आपको कुछ टेक्निक सिखाने लगा हूँ, उसको ज़रा समझना। ज़ीरो से टू पाई, वन बाई फोर को चलो बाहर, वन बाई फोर बाहर आ गया, यहाँ पे पड़ा हुआ है कॉस स्क्वायर थीटा और यहाँ पे वन माइनस कॉस थीटा जब आर की जगह पुट करोगे तो वन माइनस कॉस थीटा की पावर फोर और यहाँ पे जीरो पुट करने से जीरो और यहाँ पे डी थीटा, जीरो से टू पाई। अब सुनो ज़रा, इसको ना इसकी इसका फार्मूला ओपन करना है, वन माइनस कॉस थीटा की पावर फोर को आपने इसका फार्मूला ओपन करना है। आप क्या कर सकते हो, आप टू को अलहदा, टू पावर अलहदा और टू पावर अलहदा, अलहदा अलहदा पे फार्मूला लगाने के बाद उनको आपस में क्या कर दो, मल्टीप्लाई करवा दो। तो एक तो ये तरीका है, लेकिन ना तरीका मैं कुछ समझाना चाह रहा हूँ आपको। मैं आपको पास्कल ट्राइंगल के बारे में थोड़ा बताता हूँ। पास्कल ट्राइंगल, पास्कल ट्राइंगल कहता है, आ, मैं डिटेल में नहीं जा रहा, लेकिन समझना आपने। यहाँ पे वन लगाओ, यहाँ पे वन, यहाँ पे वन। अब यहाँ पे वन एक्सट्रीम पे आपने वन वन लगाने हैं और दरमियान वाले आपने क्या करी जाने हैं ऐड। तो वन प्लस वन कितना आएगा टू, और यहाँ पे एक्सट्रीम पे वन। फिर यहाँ पे वन लगाओ, इन दोनों को ऐड करो तो थ्री आएगा, इन दोनों को ऐड करो तो थ्री आएगा और एक्सट्रीम पे फिर वन। यहाँ पे वन लगाओ, इन दोनों को ऐड करो तो फोर आएगा, इन दोनों को ऐड करो सिक्स आएगा, इन दोनों को ऐड करो तो हमारे पास फोर आएगा। और यहाँ पे ये जो नंबर्स है ना, इस तरफ जो से नंबर्स हैं, ये वाले सारे नंबर, इस तरफ जितने ये सारे जो से नंबर्स हैं, ये वाले, ये वाले, इनको कहते हैं बाइनोमियल कोफिशिएंट्स। ये क्या है, बाइनोमियल कोफिशिएंट्स, इसको याद कर लो, बाइनोमियल कोफिशिएंट्स, ये बाइनोमियल कोफिशिएंट्स हैं, ठीक है। देखो अगर मैं a plus b whole square का फार्मूला ओपन करता हूँ तो क्या आएगा, a square plus two a b plus b square. अगर मैं a plus b whole cube का फार्मूला ओपन करता हूँ तो देखो क्या आएगा, a cube plus three a cube plus three a square b plus three a b square plus b cube. अब ये देखो, ये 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 बनो, ये यूज होगा कोफिशिएंट जब a प्लस बी की पावर जीरो होगी, ये दो यूज होंगे जब a प्लस बी की पावर वन होगी, ये वाला कोफिशिएंट यूज होंगे जब a प्लस बी की पावर टू होगी, ये वाले कोफिशिएंट यूज होंगे जब a प्लस बी की पावर कितनी होगी थ्री, ये वाले कोफिशिएंट यूज करेंगे जब a प्लस बी की पावर कितनी होगी फोर। तो यही हमें चाहिए, यही हमें चाहिए। तो देखो मैं फार्मूला डेवलप करने लगा हूँ। अगर a प्लस बी की पावर फोर हो तो आप इसको लिख सकते हो a पावर फोर, मतलब कि इसका कोफिशिएंट आपने ये इस्तेमाल करना है, यहाँ पे आएगा वन प्लस, अब ये वाला कोफिशिएंट आएगा, दूसरा कोफिशिएंट क्या है फोर, और इस a की पावर को एक कम कर दो और इस b, b की पावर को एक बढ़ा दो तो b आएगा, प्लस दूसरा कोफिशिएंट क्या है ना सिक्स, अब इस a की पावर को एक कम कर दो और इस b की पावर को एक बढ़ा दो, प्लस यहाँ पे आएगा फोर, इस a की पावर को एक और कम कर दो और b की पावर को एक ए बी की पावर को एक बढ़ा दो, यहाँ पे भी टू आना था, यहाँ पे थ्री, प्लस यहाँ पे वन आना है और ए वन और ए की पावर को और कम कर दो, मतलब कि ज़ीरो और बी की पावर को आपने एक और बढ़ा देना। तो ये आपके पास a plus b whole power four का फार्मूला डेवलप हो गया। ये फार्मूला ज़रा यहाँ पे लगा के देखो, यहाँ पे क्या आएगा वन, ये वाला one power four plus four a cube मतलब कि वन का क्यूब और माइनस कॉस थीटा का, माइनस कॉस थीटा का, माइनस कॉस थीटा की पावर कितनी वन, ठीक है ना, बी पावर वन है, प्लस यहाँ पे आएगा सिक्स वन स्क्वायर और माइनस कॉस थीटा की पावर कितनी two, plus four into one और माइनस कॉस थीटा की पावर कितनी थ्री और plus one into minus cos theta की पावर कितनी फोर और ये सारा बाहर क्या पड़ा हुआ है डी थीटा। ठीक है, मैंने बगैर बगैर मल्टीप्लिकेशन के ही इसको फार्मूले को डेवलप कर लिया। अब यहाँ पे लिखा हुआ है वन बाय फोर ज़ीरो से two pi cos two theta into one plus, देखो ये माइनस फोर हो गया, ये ये माइनस फोर हो जाएगा, ये वन पावर है माइनस फोर कॉस थीटा और ये प्लस हो जाएगा plus six cos square theta और ये हो जाएगा, ये हो जाएगा minus <coughs> minus four cos cube theta और यहाँ पे plus cos four theta into d theta. इस कॉस स्क्वायर को अंदर मल्टीप्लाई करवा दो तो वन बाय फोर। अब इंटीग्रेशन की एक प्रॉपर्टी है, definite integration की एक प्रॉपर्टी है कि अगर मल्टीपल ऑफ टू होगा तो आप इस टू को बाहर निकाल सकते हो। तो अगर इस टू को मैं बाहर निकाल लेता हूँ तो यहाँ पे टू आ जाएगा, ठीक है। इस टू को मैं बाहर इंटीग्रेशन से पहले ले ला सकता हूँ। ऐसा मैंने क्यों किया मैं अभी आपको बताता हूँ। तो इंटीग्रेशन को ज़रा अंदर डिस्ट्रीब्यूट करो तो ज़ीरो से पाई। अच्छा, मैंने ऐसा क्यों किया, एक बात याद रखनी है, अगर इंटीग्रेशन फ्रॉम ज़ीरो से pi of cos with some odd power हो तो उसका आंसर आता है ज़ीरो। इसको याद कर लो, where n belongs to natural numbers, ठीक है, एन क्या नेचुरल नंबर है। कॉस की आपको ऑड पावर नजर आओ, अगर अगर कॉस की आपको ऑड पावर नजर आएगी और इंटीग्रेशन की लिमिट्स होगी जीरो से पाई तो इसका आंसर डायरेक्ट आपने लगा देना क्या जीरो है। तो ये देखो ये ऑड पावर है, इसको करोगे जीरो, ये ऑड पावर है, इसको आप करोगे जीरो। तो देखो, अच्छा अब मैं ना वली फार्मूला लगाना चाह रहा हूँ, वली फार्मूला लगाना चाहता हूँ, तो वली फार्मूले के लिए मुझे यहाँ पे जीरो से पाई बाई टू तक जाना पड़ेगा। मुझे क्या करना पड़ेगा, जीरो से पाई बाई टू तक जाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे पाई लिखा था तो इस लिमिट्स को कर देता हूँ टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड। अभी सिर्फ यहाँ पे लिखो, मैंने क्या लिखा है, टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड किया, यहाँ पे क्या लिखा है पाई।
cos square theta और डी थीटा। ये ऑड पावर ऑफ कॉज और लिमिट्स जीरो से पाई है तो इसका आंसर क्या आएगा जीरो, इसका आंसर क्या आएगा zero plus six integration from two pi by two से cos six theta d theta. ठीक है, मैंने पावर, मैंने लिमिट को किया टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड, और यहाँ पे भी क्या आएगा जीरो और प्लस जीरो से टू पाई बाय टू और यहाँ पे क्या आएगा cos six theta d theta. लो जी, यहाँ पे क्या आएगा वन बाय टू। अब property of limit, property of definite integral यहाँ पे लगाऊं तो इस टू को आप दोबारा से बाहर निकाल सकते हो, तो यहाँ पे आएगा जीरो से पाई बाय टू, यहाँ पे क्या आएगा cos square theta d theta plus ये टू फिर से बाहर आएगा तो ट्वेल्व हो जाएगा, जीरो से pi by two cos six theta d theta, और इस टू को दोबारा से बाहर निकालो तो टू इंटीग्रेशन फ्रॉम जीरो से पाई बाय टू और कॉज, इधर सिक्स था, इधर फोर था, इधर फोर था और इधर सिक्स था और इधर सिक्स थीटा डी थीटा। लो जी, आ, इस चीज़ को मैं इरेज कर रहा हूँ यहाँ से। अब देखो यहाँ पे क्या आएगा वन बाय टू। अब वलिस फार्मूला क्या होता है, वलिस फार्मूला क्या होता है कि अगर इंटीग्रेशन फ्रॉम जीरो से pi by two cos n x होगा डी एक्स, चाहे कॉज हो चाहे साइन हो, दोनों का आंसर सेम ही आएगा। देखो अगर जीरो से pi by two cos n x d x होगा minus one n minus three over pi by two over n into n minus two और एन माइनस फोर, और ये चलता रहेगा सिलसिला। व्हेन एन जो सा होगा वो क्या होगा इवन। जब एन की वैल्यू इवन होगी, मतलब कि जैसे यहाँ पे सिक्स, यहाँ पे सिक्स है, यहाँ पे फोर है, यहाँ पे टू है, अगर एन इवन होगा और जीरो से पाई बाय टू लिमिट होगी तभी, और एन माइनस वन और एन माइनस थ्री और n into n minus two n minus four, और ये सिलसिला चलाता जाओगे, ऊपर से भी मल्टीप्लाई ओवर टू बाई इंटू आखिर पे टू बाई थ्री आएगा, जब एन क्या होगा ऑड होगा। ठीक है, फ़र्क बस इतना ही है कि अगर इवन होगा तो एंड पे पाई बाय टू आपने लगा देना है, अगर ऑड होगा तो आपने सिर्फ इसको चलाते रहना है जहाँ जहाँ तक वो पावर जो सी ख़त्म नहीं हो जाती। बहरहाल इसको मैं यहाँ पे अप्लाई करने लगा हूँ। देखो यहाँ पे वलिस फार्मूला लगाऊंगा तो वली फार्मूला यहाँ पे क्या लगेगा, एन माइनस वन, तो two minus one over two into two, two minus one over two into pi by two. ठीक है ना, आपने वहां तक इसको एक्सपेंड करना है जहां तक वो एन को जीरो ना कर दे। अब एन माइनस टू मैं यहाँ पे करता, अगर मैं यहाँ पे एन माइनस टू करता, क्योंकि टू पावर है एन माइनस टू करता तो उसने जीरो हो जाना था, तो वहां तक नहीं एक्सपेंड करना। प्लस ट्वेल्व और अंदर क्या आएगा, फोर, फोर माइनस वन और फोर माइनस थ्री, और all over four into four minus two, आगे फोर माइनस फोर आना है तो वो नहीं करना, वहाँ पे जीरो हो जाएगा, इंटू पाई बाय टू, और फिर आगे सिक्स है तो plus two times, plus two times six minus one और सिक्स माइनस थ्री और six minus five all over six into six minus two, six minus four, और आगे सिक्स माइनस सिक्स आना था तो वो नहीं करना, तो वो पाई बाय टू। तो जब आप इसको सारे को सॉल्व करोगे, जब आप इस सारे को सॉल्व करोगे तो आपके पास इसका आंसर निकलेगा। तो ये आपके पास इसका क्या निकलेगा, आंसर निकलेगा। आप इसको सॉल्व करके देखना कैलकुलेटर से, प्लस और माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड करोगे तो इसका आंसर क्या निकलेगा आपके पास forty nine by thirty two pi, और ये इसका क्या निकलेगा, आंसर निकलेगा। तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। देखो क्वेश्चन मुश्किल नहीं था, कुछ लॉ-, कुछ लॉजिक्स लगाई हैं, कुछ प्रॉपर्टीज ऑफ definite integral लगाया और कुछ मैंने आपको पास्कल ट्राइंगल के बारे में भी बता दिया, ठीक है। तो इस तरह से आप क्या करते हो, क्वेश्चन को सॉल्व करते हो। तो देखो यहाँ तक मैं इस लेक्चर को कर रहा हूँ खत्म, और अगले लेक्चर के अंदर मैं कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम को पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम के अंदर आपने किस तरह से कन्वर्ट करना है वो सिखाऊंगा। थोड़ा सा इंट्रोडक्शन भी चलो पोलर कोऑर्डिनेट के बारे में दे दूंगा, और उस पर बेस्ड जितने भी क्वेश्चन है, बाकी जितने भी क्वेश्चन है ये थर्टीन है, और बाकी के जो से सेवन क्वेश्चन रह गए हैं वो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मैं डिटेल में समझाऊंगा। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।